हेलो स्टूडेंट्स, आज हम chapter eight houses we build पढ़ने वाले हैं, ठीक है? तो इसमें पहले क्या है देखिए, do you remember some building material are given below, write K for the building material used for making a kacha house and P for the building material used for making a pakka house. तो bricks P, straw K, cement P, bamboo K. Bricks पक्का हाउस बनने के लिए लगता है, इसीलिए मैंने पी लिखा है। स्ट्रॉ कच्चा हाउस बनने के लिए लगता है, इसीलिए मैंने के लिखा है। सीमेंट पक्का हाउस में लगता है तो पी लिखा है। बैम्बू कच्चा हाउस में लगता है, इसीलिए के लिखा है, ठीक है। All of us need space to live in. A house is a space in which we live and feel safe. It protects us from heat, cold, rain, storm, wild animals and thieves. It also gives us comfort. तो जहां हम रहते हैं उसको घर कहते हैं और हाउस कहते हैं। और हाउस हमें किस किस से बचाती है? Heat, cold, rain, storm, wild animal, चोर, थीव्स। थीव्स मतलब होता है चोर, ठीक है। तो ये सबसे हमें बचाती है और घर हमें आराम देती है। जब बाहर कोई काम करते हैं, हम परेशान हो जाते हैं, थक जाते हैं, तब हमको ऐसा लगता है कि कब हम घर जाके पहुंचे और आराम करें, इसीलिए it also gives us comfort. तो types of houses, there are many types of houses. Bungalow, बहुत तरह के घर होते हैं। तो बंगलो हम देखते हैं, a bungalow is a big single और double storeyed house with a lawn. Multi storey building, such a building has many floors with houses that are called flats or apartments. Each flat may have two, three or more rooms. तो ऐसा आपके घर के सामने भी ये अपार्टमेंट होगा, कोई कोई आप जो है अपार्टमेंट में ही रहते होंगे, तो ये आपको पता चल गया, ये है बंगलो, ठीक है, पिक्चर में दिख रहा है आपको। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं हट। हट्स आर कच्चा हाउस। ये पिक्चर में आपको हट्स दिख रही है, हट का पिक्चर है ये। They are made of mud, straw, wood, leaves, bamboo poles, etc. They are not very strong. They do not cost much and more and are mostly found in villages. तो ये हट जो है ना, ये ज्यादातर विलेज में मिलती है आपको, गांव वगैरह में मिलेगी ऐसा घर, ठीक है। और ये कीचड़, स्ट्रॉ, लकड़ी, पत्ते, बाँस वगैरह के पोल से बनी हुई होती है और ये इतने स्ट्रांग नहीं होते हैं, ठीक है? स्पेशल हाउसेस कुछ देखते हैं। Igloo an igloo is a house made of ice Eskimos live in igloos igloo जो है वो बर्फ़ से बना हुआ रहता है, बर्फ़ का घर होता है। और इसमें कौन रहते हैं? इसमें जो लोग रहते हैं उसको एस्किमोज कहते हैं, ठीक है? Tent a tent is a movable house tent को मूवेबल हाउस कहते हैं क्योंकि ये एक जगह से दूसरे जगह हम उठा के ले जा सकते हैं। It is made of cloth and is used while camping ये कपड़े की बनी हुई रहती है और कैंपिंग में ये काम आती है। Stilt house. A stilt house is a house that is built high above the ground, usually with bamboo poles. तो ये दिख रहा है आपको ग्राउंड से <coughs> सॉरी ग्राउंड से कितना ऊपर बैम्बू पोल से तैयार किया गया है। ये बैम्बू पोल लगाया हुआ है और ग्राउंड से, ज़मीन से ऊपर इसको रखा गया है। Such houses are built in places with very high rainfall such as Assam और मेघालय। ये ऐसा हाउसेस आपको असम और मेघालय जैसे जगह में देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि वहाँ ज़्यादा हेवी रेनफॉल होती है, ज़्यादा बारिश होती है तो उससे फ्लड ना आ जाए, बाढ़ ना आ जाए और बाढ़ तो आती ही है, लेकिन पानी अंदर ना घुस जाए, उस वो सब जगह में बारिश ज़्यादा होती है तो फ्लड आने की डर रहती है, बाढ़ आती है ज़्यादा, ठीक है? तो पानी अंदर, घर के अंदर ना घुस जाए, इसलिए इस तरह से ऊँचा कर दिया जाता है, ठीक है? Caravan, it is a house on wheels, ये चक्के के ऊपर की घर है। It can move people from one place to another. इसको इंसान जो होते हैं, कुछ लोग जो होते हैं, कारावान में ही अपना सब कुछ सामान रखते हैं घर का और एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं। उसी में ब्रश करते हैं, उसी में रहते हैं, उसी में नहाते हैं, उसी में खाते हैं, पीते हैं, सब कुछ करते हैं, उसी में रात को रह जाते हैं, ठीक है? तो ये हो गया कारावान जो चक्के के ऊपर की घर है, ठीक है? अच्छा, यह है house boat. It is a floating house. Floating house क्यों कहा जाता है ये तो आपको समझ में आ गया। देखिए बोट, बोट है, बोट के ऊपर घर है और ये तो पानी में रहता है, तो नेचुरली ये बोट है तो ये फ्लोटिंग करेगा। It is a floating house, ठीक है। Do you know the Rashtrapati Bhavan is the home of the president of India. Rashtrapati Bhavan जो है ये किसका घर है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का घर है, प्रेसिडेंट रहते हैं वहां पे।
यहाँ पे है log house. Log houses are found in hilly areas where there are many trees and wood is easily available. तो जो पहाड़ी जगह है, हिली एरियाज है, वहाँ पे लॉग हाउस ज़्यादा मिलती है और वहाँ पे ट्रीज ट्रीज ज़्यादा मिलती है, जिसके कारण उनको लॉग मिल जाती है। मतलब लॉग मतलब होता है लकड़ी का लट्ठा, तो उसी से घर बनाते हैं, ठीक है। तो ये हिली एरिया में आपको ज़्यादा मिलेगी। यहाँ पे है लेटस do, ठीक है। Dear friends, if you want to visit my house तो माई एड्रेस is this. अपना एड्रेस लिखना है यहाँ पे और अपना फोन नंबर लिखना है, और कुछ नहीं। यहाँ पे है टाइम टू आंसर, आंसर जवाब, जवाब देने का समय आ गया, आंसर देने का समय आ गया। Name the type of house. A house built with logs, log house. A house made of ice, igloo. A house made on bamboo poles, stilt house. A house on wheels, caravan. People who help us to build our house. तो हमारा घर अपने आप थोड़ी ना बनता है, इंसान मिलकर बनाते हैं। तो जो बनाते हैं वो कैसे कैसे किस तरह के मतलब, अ, लोग होते हैं वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। Many people help us to build a house, some of them are architect. He designs our house before it is built. जब भी हम घर बनाते हैं उसके पहले हम डिजाइन तैयार करते हैं, तो वो डिजाइन जो तैयार करता है उनको कहते हैं architect. Contractor, he give gives his workers various jobs to do. Contractor क्या करते हैं, तरह तरह लोग के लोगों को काम पे लगाते हैं, ठीक है, उनको कहते हैं कॉन्ट्रैक्टर, वो खुद कुछ नहीं करते। Labourer, he is a person who digs, carries bricks and does other kinds of work. तो गड्ढा खोदना, ईंटा ढो के लाना, बालू जो होता है उसको, अ, निकालते हैं, तो इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट वर्क करते हैं ये लेबरर, ठीक है। नेक्स्ट में है mason, he lays the foundation, raises the walls and makes the ceiling of a house with the help of labourers. Labourer के सहारे से, मदद से ये मेसन घर बनाते हैं, जो दीवार उठाते हैं, वाल बनाते हैं, छत बनाते हैं, तो वो मेसन करते हैं, ठीक है। और लेबर जो होते हैं, लेबरर जो होते हैं, वो ईंटा ढो ढो के ला देते हैं, सीमेंट ला देते हैं, ठीक है। Electrician, he fits electric wire, switches, bulbs etcetera. तो इलेक्ट्रीशियन जो होते हैं वो हमारे घर में इलेक्ट्रिक वायर, स्विचेस, बल्ब्स और भी बहुत तरह के काम करते हैं। Plumber, he fits all the water pipes, taps and bathroom fittings. जितने भी बाथरूम फिटिंग्स होती है, पाइप लाइंस का काम होते हैं, वो सब प्लम्बर करते हैं। Carpenter, he makes doors, cupboards and windows. तो दरवाजा, कपबोर्ड और जो अलमीरा वगैरह होता है, उसके बाद विंडोज़ मतलब खिड़की वगैरह होता है, वो सब कारपेंटर का काम होता है। तो एक घर बनाने के लिए बहुत तरह इंसानों, बहुत तरह के इंसानों की ज़रूरत होती है। एक लोग से घर नहीं होता है। Painter, he paints the walls and doors etcetera to make them beautiful. उसके बाद जब घर बन जाता है तो उसको रंग करने की ज़रूरत होती है। तो जो कलर करते हैं, पेंट करते हैं, उनको कहते हैं पेंटर। तभी आपका घर संपूर्ण पूरा तैयार होता है। तो इलेक्ट्रिशियन का पिक्चर आप देखिए, यहाँ पे पिक्चर्स दी गई है, आप देखना। इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, कारपेंटर, पेंटर, दिख रहा है ना। टाइम टू आंसर, आंसर देने का टाइम आ गया। Name the person who digs and carries bricks, labourer. Fits the water pipes, plumber. Makes the doors, carpenter. Who paints the walls, painter. A good house, a good house कैसे होता है? एक अच्छा घर किसको कहा जाता है? A good house is ideal in every way. Its rooms are well ventilated and spacious. It is very comfortable. It is clean and tidy. The rooms are well lit and airy. तो किस तरह विंडो होगा, कैसे उसमें हवा आएगी, कैसे सनलाइट आएगी, कैसे आपको आरामदायक मिलेगी, कितना साफ है रूम, ये सब देखकर एक अच्छा घर होता है। ठीक है, देखिए कितना एयरी रूम है, दिख रहा है ना आपको। तो इसको कहते हैं ए गुड हाउस। नेक्स्ट है enemies of a clean house. साफ सुथरे घर में भी एनिमीज होते हैं। एनिमीज मतलब दुश्मन। ये दुश्मन देखो पिक्चर से पता चल जा रहा है ना। अब मैं समझा देती हूँ। There are some creatures that make our house dirty. कितना भी आप साफ करके रखो, लेकिन कुछ क्रिएचर्स होते हैं जो आपके घर को गंदा कर देता है। They carry germs and spread them in our house. वो कहाँ कहाँ से जर्म्स उठा के लाते हैं और पूरे घर में फैला देते हैं। They become enemies of our clean house. ये हमारे घर के साफ सुथरे घर के दुश्मन है, एनिमीज है, है ना। तो some of them are shown alongside. देखिए यहाँ पे पिक्चर में आपको दिखाया गया है, कॉकरोच है, रैट है, है ना, दिख रहा है ना। अच्छा, नेक्स्ट है टाइम टू आंसर। फिर से आंसर देने का टाइम आ गया। Circle the picture which shows a good house. तो इसमें आपको गुड हाउस कौन सा नजर आ रहा है? तो इसमें देखिए ये सब, सब कैसे करके रखा हुआ है, सब सिस्टमेटिक वे में नहीं है, लेकिन ये सिस्टमेटिक वे में है, तो ये गुड हाउस है। इसको सर्कल कर दोगे, है ना।
टर्म्स, बंगलो, ये सब मैंने समझा दिया है, इसमें सिर्फ टर्म्स है, ठीक है, तो ये मैं आपको फिर से एक्सप्लेन नहीं करूंगी। टर्म्स है bungalow, a big single और double storey house with a lawn, flat, set of rooms for living on a floor of a building. Igloo, a house made of snow with dome shaped roof. Stilt house, a house stilt, a house built high above the ground in areas of heavy rainfall. Architect, a person who designs our house before it is built. समझ में आ गया, ये सब मैंने समझाया अभी चैप्टर में। Now I know, अब मैं ये जानती हूँ, है ना। A house protects us from heat, cold, rain, storms, wild animals and thieves. पहले ही समझाया, इसीलिए now I know बताया गया है। There are different kinds of houses. ये सारा चैप्टर पढ़ के ये हमें समझ में आया। There are different kinds of houses. Different people do different jobs while building a house. A house should have plenty of sunlight and fresh air. It should be clean and tidy. अब चैप्टर के लास्ट में हम fill in the blanks, circle the correct word और ट्रू फॉल्स मैचिंग सब करेंगे, ठीक है। तो let us practice fill in the blanks. We feel dash in our house. An igloo is made of ice. A tent is made of cloth. Houses on hills have sloping roofs. A good house permits lots of fresh air and sunlight. Circle the correct word in the sentences given below. तो ये आपको जो ना यहाँ पे चुन के लिखना था, ठीक है, तो ये मैं बना के दे दी हूँ सॉल्व करके, आपको सिर्फ लिखना है और लर्न करना है। बी में है circle the correct word in the sentences given below. इसमें जो करेक्ट वर्ड है उसको सर्कल करना है। We should keep our house, यहाँ पे दिया गया है क्लीन और डर्टी, तो क्लीन होगा इसीलिए मैंने सर्कल किया है। इसमें है एस्किमोज और जिप्सीज मेक इग्लूज, तो जिप्सीज तो नहीं होगा, एस्किमोज होगा, तो एस्किमो में मैंने सर्कल किया है। थर्ड में है a caravan is a house on wheels और वाटर, तो व्हील्स होगा, है, है ना, तो व्हील्स में मैंने सर्कल किया है। नेक्स्ट है a hut is made of cement और मड, तो मड होगा, तो मड में मैंने सर्कल किया है। नेक्स्ट सी में है राइट टी फॉर ट्रू और F for false for the following statements. First में है ए कच्चा house is costly to build, false.
A log house is made where it rains a lot. False. Huts are very strong. False. Next है matching. Match the following. Electrician does electric wiring. तो मैंने ये नंबर वन यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। Carpenter makes doors and windows, तो मैंने ये नंबर टू यहाँ पे लिख दिया है। प्लम्बर, प्लम्बर का क्या होगा? Fits and fixes taps and pipes, तो मैंने यहाँ नंबर थ्री लिख दिया है। Contractor, contractor gives jobs to labourers, तो मैंने यहाँ पे फोर लगा दिया, ठीक है। नेक्स्ट है ये यहीं तक आज के लिए। और नेक्स्ट ये जो क्वेश्चन आंसर है ना, ये तो मैं जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगी, आप देख लेना, ठीक है। आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching.